नमस्कार दोस्तों तो आज हम एक फाइंडर की अनबॉक्सिंग कर ले जा रहे हैं जो कि सॉलिट का एस्टू लिखा हुआ यहां पर और डिजिटल सेटलेक फाइंडर है इसका मॉडल लंबर आपके सामने दिखाई दे रहा होगा कि मॉडल लंबर है एसेफ साथ सो बीस और अनबॉक्सिंग के साथ साथ फुल रिवू करेंगे हम एक साथ एक ही वीडियो में सब कुछ जानकारी देने वाले हैं तो देखते हैं कि अनबॉक्स में हमें क्या-क्या सेट्ट आपक्स में मिलता है और यहां पर पहले हम जानकारी पढ़ लेते हैं तो यहां पर दिया गय होगी तो कुछ 4500 रुपए दिया गया है जब कि कम में ही मिलता है यह इतनी रेट में नहीं आता और कम में आता है दोस्तों तो यहां पर देख लिए कुछ इस तरीके से आपको दिखाई दे रहा होगा तो अब इसको हम ओपन कर लेती हैं तो ओपन करने के साथ साथ हमें क्या मिलता है तो ओपन कर लेते हैं तो यहां पर देखे एक यूजर मैनुवल हमारे सामने दिखाई दे रही है तो यूजर मैनुवल आप पढ़ सकते हैं अगर पढ़ना चाहें तो नहीं तो आप वीडियो देख लिए जिए सारी बाते आपको समझ में आ जाएंगे तो यहां लिए पर देखते हैं गवा फाइंडर तो फाइंडर कुछ तरी के से थे देख रहे हैं है तो हम नहीं साथ मैं क्या-क्या मिलता है एक हमेसले एक कनेक्टर मिलता य Avatar वाला और इसी तरीकी का एक और है दूसके दो कनेक्टर तो इसके साथ हमें दो कनेक्टर मिलते हैं तो कुछ इस तरीके के करेक्टर हैं आपके सामने दिखाई दे रहे होगे तो यह छोटा सा हिस्सा है यह छोटा और एक साइट है बड़ा हिस्सा तो छोटा हिस्सा वाला हमें इसमें लगाना है त के बहुत होती अची क्वाल्टी कर है और यहां पर हम बात करें के इसके यहां पावर अवगयर तो इसमें दीखिए आउट्पूट प्लिए बारा बत और के एक एंपेर इसमें दिया है तो बारा बॉल्ट एंपयर वार इसमें में भालना करता है और बने राता है तो आप उसका अडेप्टर भी यूज कर सकते हैं चार्ज करने के लिए तो यहां से देखिए यह केवल है बिल्कुल सेट्ट वोक्स जैसी ही इसमें पावर केवल है डीसी बारा वॉल्ट है अब हम फाइंडर देख लेती हैं तो फाइंडर को ऊपन क कि तो एक हज से करना पड़ रहा है दोस्तों एक हज से कैमरा पकड़ के रखा है तो यहां पर देखिए फाइंडर कुछ इस तरीके से हैं तो मैं आप लेको के लिए बता देता हूं कि आप यह ओपन ना करें यहां पर लिखा है बारंटी वॉइड इफ सील इस प्रोके इस फरकेंसी बगरत दी गई है जो भी है सीरियल लंबर दिया गया है यह और यहां से कुछ इस तरी से यूएस भी है पावर इंपुट के लिए जो मैंने अभी अड़ेप्टर बताया था तो अड़ेप्टर इस जगे पर लगेगा और नीचे की तरफ आप देख रहे होंगे क छोटा हिस्सा जो है वो इसके अंदर की तरफ जाएगा और बड़ा हिस्सा तो हम करेक्टर लगा लेते हैं कि देख लिए करेक्टर अगर आप उसमें टच हो जाता है दोस्तों तो बीट की आवा जाती है और आप एक मिनिट दोस्तों इसको लगा लेता हूं तो यहाँ से हम इस तरीके से इसमें लगा लेंगे और लगाने के बाद आपको डेसेंटीनदा की प्रिश में लगाना है और फिर आप सेट अप बॉक्स की जरुत नहीं है आप छट पे लिजाकर सेट लिजाती हैं और फिर होते हैं तो अब हम इसको बापिस लगा रख देते हैं कवर में ही और तो दोस्तों यहां पर आपने देखा एक अन्वक्सिंग की वीडियो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें नीचे बैल आइकन बटन है वो दबाना ना भूलें तो थैंक्स फूर वाचिंग दोस्तों फिर मिलते हैं किसी नेस्ट वीडियो मैं